जय श्री राम। आज जानेंगे बृहस्पति कुंडली में यदि कर्म भाव में हो, यानी कि 10वें घर में, तो किस प्रकार आपके कर्म क्षेत्र और आपके काम करने के तरीके पर असर डालता है। तो और विलंब ना करते हुए आइए आरंभ करते हैं आज की यात्रा। आरंभ करने से पहले एक मैं यहाँ पर किस्सा बताना चाहूंगा, क्योंकि जब भी गुरु दशम के बारे में बात होती है तो मुझे वो बात याद आती है। अ, शुरुआती दिन थे, हम ग्रह के कारकत्व, भाव के कारकत्व, ये सब समझ रहे थे, राशि वगैरह। तो हमने क्या पढ़ा, हमारे गुरुवर ने हमें क्या पढ़ा है कि दशम भाव में यदि शुभ ग्रह बैठा हो, जैसे कि शुक्र, गुरु, बुध या चंद्रमा, तो अम्ल योग बनता है, अमला योग कहते हैं। और कहा ये योग बहुत अच्छा है आर्थिक दृष्टिकोण से भी, और ओवरऑल इसके बड़े पॉजिटिव रिजल्ट होते हैं। तो भाई अब गुरु ने कहा है, हमने नोट कर लिया इसको। अच्छा, थोड़े दिन बाद जब क्रूर ग्रहों पे बात होने लगी, तब उन्होंने ये पढ़ाया कि यदि दशम भाव में क्रूर ग्रह हो तो वो राजयोग बनाते हैं। तो हमने बात की, थोड़ा संशय हुआ कि अभी थोड़े दिन पहले तक तो शुभ ग्रह अच्छे थे, अमला योग बना रहे थे, अब क्रूर ग्रह अच्छे हैं, राजयोग बना रहे हैं, तो दोनों में फर्क क्या है, या यूं कहें कि दोनों में कौन सी स्टेटमेंट गलत है। तो जब हम अपने गुरु से हमने इस बारे में जानना चाहा तो उन्होंने क्या कहा कि दोनों स्टेटमेंट अपनी अपनी जगह सही है। और वहां से एक सीख हमें मिली कि कुंडली में अच्छा और बुरा कुछ नहीं होता, कि ये योग अच्छा है, ये योग बुरा, ऐसा नहीं है। हर एक ग्रह के हर एक भाव के अपनी सिग्निफिकेशन है, उस ग्रह से जुड़ी सिग्निफिकेशन उस भाव पर असर करती है। मैं बताता हूं मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अमला योग का फल ये होता है कि आप अच्छे कर्म करते हैं। नॉर्मली हम दशम भाव को सीमित कर देते हैं अपने कार्य क्षेत्र तक कि यार हमारी प्रोफेशनल लाइफ कैसी है वो देखना हो तो 10th house देखो, बाकी किसी विषय के बारे में देखना हो तो बात अलग हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे आर्थिक उन्नति के लिए किए गए कर्म, जिसे हम कर्म क्षेत्र या बिजनेस या प्रोफेशन कहते हैं, या रूटीन लाइफ में भी औरों के साथ हम कैसे पेश आ रहे हैं, वो भी दशम भाव ही है। क्योंकि कर्मों की ये जो डिवीजन है कि ये पैसे के लिए और ये बिना पैसे वाले हैं, वो दोनों ही हम दशम से देखते हैं। तो इस वजह से दशम में यदि शुभ ग्रह बैठता है तो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है, और अच्छे कर्म करने वाले कलयुग में ज्यादातर, ज्यादातर बहुत अच्छी पदवी पर नहीं पहुंच पाते, उतनी अच्छी प्रतिष्ठा नहीं मिल पाती जितना कि क्रूर ग्रह वालों को मिलती है। क्रूर ग्रह होते हैं तो वो तरक्की ज्यादा करते हैं, शुभ ग्रह कर्म अच्छे करते हैं। तो जब बृहस्पति दशम भाव में आता है, या हमने जितना कुंडलियां देखी है, उसमें व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र में प्रचलित तो होगा कि काम बहुत अच्छा करता है, रिस्पेक्ट मिलेगी, इज्जत और मान सम्मान मिलेगा, लेकिन अगर आप पूछेंगे पैसा कितना मिल रहा है तो पता लगेगा पैसा उतना नहीं है, सिर्फ एक रेस्पेक्टेबल अमाउंट मिल जाए वही बहुत है।
आ, ऐसा नहीं होता कि फाइनेंशियल एस्पेक्ट को ये बहुत बूस्ट करे, ये व्यक्ति के गुणों की वृद्धि करता है। आर्थिक गुणों की करे या ना करे वो डिपेंड करता है कि किस भाव का स्वामी। मेरी बात समझ में आ रही है कि अगर हम कहें गुरु दशम भाव में है तो शुभ कर्म करेगा, अच्छे कर्मों में लीन रहेगा और आर्थिक दृष्टिकोण डिपेंड करेगा सेकंड और इलेवेंथ लॉर्ड की क्या पोजीशन है वगैरह। अच्छा, यहाँ एक बात फिर और मुझे केस याद आता है, एक पत्रिका आई थी तुला लगन की, उसके दशम भाव में उच्च का गुरु बैठा था। नाइनटीन सेवेंटी एट सेवेंटी सेवन का कोई कुंडली थी, अभी मुझे एग्जैक्टली डेट ऑफ बर्थ याद नहीं। और उसी कुंडली में ग्यारहवें घर में सिंह राशि में शनि और राहु विराजित थे। तो जब पत्रिका आई और हमने देखा गुरु 10वें घर में है और ये शुभ कर्म करेगा, हमने ये प्रेडिक्ट किया या मैंने ये प्रेडिक्ट किया, तो सामने बैठा क्लाइंट मुस्कुरा दिया और बोला कि सर मजा नहीं आया। <laughs> उसका कहने का अर्थ ये था, कहने लगा कि मेरा बेटा जितने नेगेटिव कर्म हो सकते हैं वो सारे करता है, मतलब सारे आप कह लो कि जिसे समाज मना करता है कि ये कार्य नहीं करना, वो कार्य तो वो जरूर करेगा, ऐसा देखने में आया है। आ, ठीक है, भाई गलती थी, मानी कि अच्छा ऐसा है तो मैं जानना चाहूंगा कि ऐसा क्यों हुआ और इसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। तो गलती पकड़ने की <clears throat> तो बाद में जब गलती पकड़ने की कोशिश की कि क्या मैंने गलत देखा, तो मैंने एक चीज नोटिस नहीं की, वो थी दशा। उस व्यक्ति की राहु की दशा चल रही थी जो ग्यारहवें घर में सिंह राशि में शनि के साथ विराजित था, और बृहस्पति की दशा राहु के बाद आती है। आ, वही व्यक्ति जब मुझे पांच साल बाद मिला और जब वही बृहस्पति वाले गुण जो मैंने पहले बताए थे वो बाद में उस पर अप्लाई हुए थे, तो वो केस मैं भूल नहीं पाता। तो दशम बृहस्पति के साथ बहुत कहानियां जुड़ी हुई है। एनीवे, अपने मुद्दे पर आते हैं। तो बृहस्पति दशम भाव में हो तो शास्त्र ये किताबें ये बोलती है कि व्यक्ति सलाहकार होगा, व्यक्ति पंडित होगा, काउंसलर होगा, अध्यापक होगा वगैरह वगैरह। ये भी बातें सारी सही है। इस पर भी एक केस हुआ था, वो भी मैं आपको बताता हूँ। क्लास में पढ़ाते हुए ये बताया गया कि फल दीपिका और डिफरेंट बुक से बता रही है कि दशम भाव में गुरु होने पर व्यक्ति पांडित्य करेगा, अध्यापन का कार्य करेगा, लेखन का करेगा वगैरह वगैरह। तो एक जातिका आई, एक स्टूडेंट थी हमारी, बहुत अच्छा स्वभाव था उनका, तो शायद वो भी वीडियो सुन रही हूँ। तो वो आई, उन्होंने कहा कि सर मेरे पास एक चार्ट है जिसके दशम भाव में बृहस्पति है, मैं जानना चाहूंगी आपकी उसके बारे में क्या राय है। तो अगली क्लास में मैं वो लाना चाहूंगी। वो लाई अगली क्लास में, दशम भाव में बृहस्पति भी था। तो आ, मैंने कहा कि आ, ये व्यक्ति अध्यापन वगैरह नहीं कर सकता या ये आ, अच्छा काउंसलर नहीं हो सकता। तो उस लेडी ने पूछा कि सर पिछली क्लास तक तो आपने कहा था दशम भाव में बैठा गुरु ये सब देता है, तो आज आप क्यों मुकर गए या आज आपने इस बात को आ, क्यों ऐसे कहा कि ये यहाँ पर इस तरह का फल नहीं देता। आ, तो मैं यहाँ कुछ बातें बताना चाहूंगा। देखिए, अगर किसी को आप अध्यापक बना रहे हैं कुंडली देखकर, तो आपको कुछ चीजें तो देखनी ही पड़ेंगी। क्या? पहला तो ये कि उसकी खुद की एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, उसकी खुद की क्वालिफिकेशन क्या है। अगर पत्रिका में fourth house fifth house afflicted है या फोर्थ और फिफ्थ अच्छा नहीं है, तो आप कैसे उसे अध्यापक की पदवी दे सकते हैं? अध्यापन में वाक कुशलता या यूं कहें वाणी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर वो खराब है, घर सेकंड हाउस अफ्लिक्टेड है, तो कैसे आप उसे अध्यापन, अध्यापक की श्रेणी में ला सकते हैं? आ, कहने का अर्थ ये है कि कभी भी, कभी भी एक ग्रह के एक भाव में बैठने के आधार पर आप आ, कोई बहुत बड़ा फलित ना करें। आपको पूरा चार्ट देखना होगा और पूरा चार्ट देखने के बाद जो एक ग्रह अपनी कहानी बता रहा था, फॉर एग्जाम्पल अगर दशम भाव में गुरु अध्यापन बता रहा है और हमें दिखा फोर्थ भी अच्छा है, फिफ्थ भी अच्छा है, तो हम आंख बंद करके कह सकते हैं कि ये व्यक्ति ऐसे ही किसी कार्य में जाएगा जहां पर दूसरे को सलाह देना, दूसरे की जिंदगी बदलने वाला काम ही कर सकता है, इतनी ऊंची पदवी पे जा सकता है। आज भी लोग आते हैं कि सर सूर्य 10वें घर में है, बुक कहती है कि ये व्यक्ति चिकित्सक बनेगा, तो क्या मेरा बेटा डॉक्टर बन सकता है? अब हंसी भी आती है, लेकिन आ, क्या कह सकते हैं, क्योंकि अगर आप चिकित्सक आज के समय में बनना जाएंगे, बनने जाएंगे तो प्री मेडिकल टेस्ट दीजिए। आ, आ, आसान बात नहीं है हर किसी का डॉक्टर बनना। तो पहले तो एक क्वालिफिकेशन आपको अटेन करनी पड़ेगी, कुंडली में वो दिखना चाहिए, वो सिक्स्थ हाउस दिखना चाहिए, वो कर्म भाव दिखना चाहिए, वो सोर्स ऑफ इनकम दिखना चाहिए, तब जाके आप किसी को चिकित्सक बना सकते हैं। खाली एक ग्रह के एक भाव में बैठने पे अगर आप डॉक्टर बना देंगे तो बहुत बड़ी भूल करने जा रहे हैं। आ, तो ये मुझे कुछ बातें थी आपको बतानी थी। अब आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि गुरु दशम भाव में हो तो शास्त्रों में इस बारे में क्या कहा है। देखिए, यदि पत्रिका के दशम भाव में बृहस्पति हो तो जो एक स्टेटमेंट ऑलमोस्ट हर किताब कहती है वो कहती है सिद्धारंभ। सिद्धारंभ का अर्थ क्या होता है? सिद्धारंभ का अर्थ होता है कि आपने जो भी कार्य आरंभ किया उसको सिद्धि तक लेके जाएंगे। अपने ऑब्जेक्टिव को अकम्प्लिश करने के लिए व्यक्ति पूरी मेहनत करेगा, ये होता है सिद्धारंभ का अर्थ। और जब सिद्ध कुंडली में दशम भाव में गुरु हो तो व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र को आसानी से नहीं छोड़ता। दूसरा है पिता से अधिक तेजस्वी। आ, पिता जो भी कार्य करते हो, पिता जिस भी लेवल पे पहुंचे हो, संतान उससे दो कदम आगे मिलती है यदि गुरु दशम भाव में हो तो।
भाई और या गुरु का सहयोग, ये नियम पूरी तरह लागू नहीं होता, डिपेंड करता है आपका लग्न क्या है। लेकिन हाँ, फिर भी कहूँगा मैं मोर देन 60-70% केसेस में व्यक्ति कहता है कि मेरे गुरु का बड़ा रोल रहा है मेरे यहाँ पहुँचने में, या मेरे बड़े भाई का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था, तो वो देखने को मिलता है। ये ऐसा क्यों कहा गया? कोई भी ग्रह जब दशम भाव में बैठता है तो ये माना जाता है जिन चीजों को वो कारकत्व ओन करता है, जैसे सूर्य पिता का करता है तो कहते हैं पिता से सहयोग, मंगल छोटे भाई का करता है तो छोटे भाई से सहयोग, ऐसे करके अलग-अलग ग्रहों के दशम में बैठने पर ये कहा गया कि आपके कार्यस्थल, कार्यस्थल पर उस ग्रह का या उस रिश्तेदार का इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। पर ये हर कुंडली में अप्लाई नहीं होता। We need to check the house also कि जो हाउस उस कारकत्व को दिखा रहा है वो कितना बली है। पुत्रों की उन्नति से असंतुष्ट, या ये आपने सुना होगा ना, चिराग तले अंधेरा, ये औरों को राय दे के अच्छी पोजीशन पे पहुँचा देते हैं, लेकिन अपनी संतान के समय इनको जरूर ध्यान देना चाहिए कि वो आपकी जो काबिलियत है उसका भरपूर फायदा उठा सके। अन्यथा ये होने की संभावना होती है कि आप अपने पुत्रों की तरक्की से संतुष्ट नहीं होते, आपको लगता है कि जो उनका कैलिबर था, जिस मुकाम पे वो पहुँच सकते थे, उस मुकाम पर वो नहीं पहुँच पाए। जैसे मैंने शुरू में भी कहा, सम्मान अर्थ से ज्यादा प्यारा। यहाँ पर काम में रेस्पेक्ट मिलनी चाहिए, काम में सामने वाला अप्रिशिएट करे, दो चार लोग सलाम ठोके, बात करे कि अरे बाबूजी आपका काम बहुत अच्छा है, तब तो बहुत बढ़िया। अगर पैसा ज्यादा है लेकिन इज्जत वहाँ नहीं है तो ये लोग ज्यादा देर वहाँ टिक नहीं पाते या वहाँ से भागने की सोचते हैं, क्योंकि इनके लिए इंपॉर्टेंट है कि इनको मान सम्मान मिले। उपायों में कुशल, हाँ, आ, उत्तर भारत में एक शब्द है जुगाड़, कि किसी भी काम को अगर कोई काम बिगड़ जाए तो उसको उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना, ठीक है, इंस्टेंट सॉल्यूशन ढूंढना। तो उपायों में ये लोग कुशल होते हैं जिनके दशम भाव में बृहस्पति हो। सात्विक और बुद्धिजीवी, बिल्कुल। आ, आपको एक और इम्पोर्टेंट बात बताऊँ, आ, लगन के बाद और लगन पर दृष्टि देने वाले ग्रहों के बाद सबसे महत्वपूर्ण भाव होता है दशम भाव, जो आपके ऊपर प्रभाव डालता है। तो दशम भाव में जो भी ग्रह बैठता है वो आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर जरूर इंपैक्ट डालेगा, because आपके कर्म, समझिएगा, चौथा घर आपके मन का है। मन ये बताता है कि आप कितने अंदर से अच्छे हैं, और दशम भाव आपके कर्मों का है जो दुनिया देखती है, कितनी अच्छी तरह आप उसको क्रियान्वित कर पाए, क्या आपके लिए ओपिनियन दुनिया के मन में है, वो दशम भाव बताएगा। कितना आप एग्जीक्यूट कर पाए अपनी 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 पर्सनैलिटी को, दशम भाव है। तो दशम भाव में जिस तरह का ग्रह बैठता है वो अपना इंपैक्ट जरूर डालता है व्यक्ति की पर्सनैलिटी, ये ध्यान रखिएगा।
इसके बाद बात करते हैं बृहस्पति यदि दशम में हो तो किन भावों पर दृष्टि डालेगा और क्या-क्या प्रभाव दे सकता है।